अगर तुम हमें सुबह सुबह उठा रहे हो ना राह के लिए, तो हमारी कुछ उम्मीदें होती है रॉ से, आप वो पूरी नहीं करते हो कभी कभी। तो क्या इस समय चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxChetan। समटाइम्स रॉ एक ऐसे टाइम पे आती है जब you know लोग अपनी ऑफिस जाने की तैयारी कर रहे होते हैं, वो सोचते हैं चलो मूड फ्रेश कर लेते हैं, बट then वो देखते हैं पता चलता है कि यार, यार कुछ भी नहीं हो रहा। Because let's be honest, actually में कुछ भी नहीं हुआ अपार्ट फ्रॉम गुड मैचेस। देखो हमारा तो काम है wwe देख के उस पर review देना, तो मेरे को तो हो सकता है कि उतनी बोरिंग नहीं लगेगी जितना कि एक रेगुलर बंदे को लग सकती है, जिसका ना तो इसमें कुछ प्रोफेशन है बट उसको सिर्फ एज एंटरटेनमेंट देखता है। तो आई, I think के मेरा गेस गलत हो सकता है, बट मैं, मैं अपनी तरफ से गेस लेना चाहता हूँ कि उन लोगों को ये पसंद नहीं आई होगी, दैट इज फॉर श्योर। खैर जो आज की रॉ की स्टार्टिंग bloodline के टेक ओवर से, एक अनसक्सेसफुल टेक ओवर से जो शुरू होती दिखाई दी थी, that was kind of good, जिसकी वजह से हमें एलायस वर्सेस सोलो सिकोआ का something something musical street fight देखने को मिला। स्ट्रीट फाइट चैंपियन ने उसमें डोमिनेट भी किया, जिसके चलते हमें सिक्स मैन टैग मैच देखने को मिला बिटवीन स्ट्रीट प्रॉफिट्स एंड अपना एक और बंदा था यार, Kevin Owens versus Sami Zayn and the Usos. Match was good. और मैं ये कहूंगा कि देखो जैसा भी मैंने पहले कहा, उसका ये मतलब नहीं कि मैचेस खराब थे, matches were perfectly good. Even women's division का, even dexter Lumis versus Chad Gable का, हर मैच ने वहां पर डिलीवर किया जैसा मेरे को लगता है। बट एक जो, एक जो रॉ का नुआंस होता है ना, वो मिसिंग था, क्योंकि लेट्स जस्ट से कि आप 2011 में जाते हो, आप 2005 में जाते हो, आप कोई भी रॉ उठा लेते हो, तो एक ऐसा मोमेंट होता है जो कि उस रॉ को डिफाइन करता है, जो कि मेरे को लगता है कि आजकल वो मिसिंग है, वो डिफाइनिंग मोमेंट नहीं आ पा रहा है। शुरू मैच से हो रहा है, एंडिंग मैच से हो रही है, बीच में मैच आ रहा है, तो वो काइंड ऑफ वियर्ड सा लगा मेरे को। एंडिंग का match of course absolutely fantastic, जो थोड़ी बहुत स्माइल भी दिख रही होगी मेरे चेहरे पे, दैट इज बिकॉज अपना फेवरेट, अपना चचेरा भाई austin theory जीत के आया यार। पहली बात तो जिस तरीके से मैच चल रहा था, देयर वाज बिग चांस कि austin theory ही जीतने वाले थे। हमें ये देखना था कि किस तरीके से जीतने वाले हैं। seth rollins ने अपनी पूरी ना झोंक दी जितनी भी उनके अंदर जान थी, लेकिन फिर भी seth rollins को ये पता चल गया कि यार देखो जो कांड मैंने किए अपनी जवानी में वही austin theory मेरे साथ कर रहा है, और वही चीज हुआ भी। seth rollins बेचारे यूएस टाइटल को कैप्चर नहीं कर पाए। Thank God there was no interference. Austin Theory ने टाइटल रिटेन करी, अच्छा लगा, साल इतनी अच्छी तरीके से स्टार्ट हुआ है। Again Austin, I am Austin Theory fan, तो इसलिए लोग हेट मत करना, क्योंकि आप किसी के भी फैन हो सकते हो। अगर आप seth rollins के फैन हो तो चांसेस है कि कोई शायद austin theory का भी फैन होगा, कोई किसी और का भी फैन होगा। I am a big Austin Theory fan, I am a big Austin Theory nerd, let's just say that. तो I, I was happy for that. उसके अलावा रॉ में मेरे को लगा नहीं कि एज सच कुछ बताने लायक है। इवन बियांका वर्सेस अलेक्सा ने आधा घंटा खींचा स्टार्टिंग में, uh, तो वो बड़ा डिसअपॉइंटिंग था, जब क्योंकि वो बहुत आराम से ख़त्म कर सकते थे। और वो मास्क में कौन था भाई, मास्क में भीड़ में कौन बैठा था मेरे को पता है, पीछे से ऐसा लगा कि मार्क जकरबर्ग है वो, वो कोई और पहलवान तो लग नहीं रहा था, वो मार्क जकरबर्ग लग रहा था। बट खैर जो भी हो, who cares. W W raw की अगर रेटिंग देनी होगी, I think I would give it a like two out of five की star rating, nothing special. Specially जब raw की इतनी बेइज्जती हो रही है कि भाई साहब अपनी रेटिंग को सुधारो, आप अपना प्रोडक्ट को सुधारो, raw कुछ नहीं कर रही है। और ये कल रात में क्या खबर आई थी कि raw बहुत भयंकर होने वाली है, रिटर्न्स एक्सपेक्ट करो, एक्सपेक्ट दी अनएक्सपेक्टेड। हाँ, लाइन तो आपने सही कही थी, एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, क्योंकि जो भी हो मैंने गंदा शो एक्सपेक्ट नहीं किया था और वो उन्होंने दे दिया। भाई बड़े गंदे हैं ये लोग, ये एक्सपेक्ट करवाना चाहिए था ना हमसे, तो फिर कुछ बड़ा होता। कोडी रोड्स की रिटर्न भी नहीं हुई। पहले तो मुझे ग्राफिक आया ना, कोडी रोड्स का हमें एड्रेस देखने को मिलेगा कि कोडी रोड्स की क्या सिचुएशन है। मैंने फट के मेरे को क्या कोडी रोड, मैंने कहा नहीं अच्छा कोडी रोड्स का तो ये एड्रेस इश्यू आएगा। खैर जो भी है, raw आज मैं कहूँगा कि उतनी लायक नहीं थी कि इसको आठ मिनट तक भी खींचा जाए। मेरे को लगता है कि यहीं तक वीडियो समाप्त कर देनी चाहिए। जो जितनी भी हम उम्मीद है वो स्मैकडाउन से है, और raw को भाई कुछ अच्छा करना पड़ेगा, वरना डायनामाइट से नीचे आने में आपको देरी नहीं लगेगी जनाब। और ऐसा नहीं है कि कर नहीं सकते, क्योंकि मैचेस तो उनके पास अच्छे हैं ही हुक करने के लिए, लेकिन कैची बनाने के लिए आपको वो सेगमेंट्स लाने पड़ेंगे जो कि raw को डिफाइन करेंगे, तो फिर आपको एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन बन जाएगा एक ब्लॉकबस्टर का। वो कर नहीं रही है। ट्रिपल एच कह रहा है कि अबे छोड़ो, इतनी मेहनत कौन करेगा, हम सिर्फ स्मैकडाउन पे ध्यान देगा। Anyways that's it for this video. By the way, अगर आपने रोहित पंत का व्लॉग नहीं देखा रिसेंट वाला, जरूर देखना भाई साहब, उसमें हमने ठुमके लगाए हैं <laughs> और मेरा पोपट हो गया भाई, मेरा पोपट हो गया। अच्छी भाई। <laughs> कमेंट्स में लिखना अपनी raw की रेटिंग और review, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।